हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं वो कैंडल वैक्स रीडिंग होगी और मैं आज जानने की कोशिश कर रही हूँ कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके पार्टनर आपके लिए क्या सोच रहे हैं, unke man me kya chal raha hai आप लोगों के लिए और डेफिनेटली वो क्या कांटेक्ट करना चाहते हैं आपको, नेक्स्ट एक्शन उनका देखेंगे, ठीक है। और इस रिलेशनशिप का भविष्य आगे क्या हो सकता है ये भी हम देखेंगे, क्या चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। तो ये रीडिंग उन सब लोगों के लिए जो कि नो कॉन्टैक्ट में है, लेकिन अगर आप में लेस कॉन्टैक्ट है या फिर किसी मसले को लेकर आप में बात नहीं हो रही तो भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ और कोई भी सिचुएशन में भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी सुन लीजिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स यानी कि मुझे किसी ने कमेंट सेक्शन में बताया, <laughs> पूछा था गाइस, ये बहुत छोटी सी बात है, लेकिन अधिकतर लोग क्या होता है कि ऐसी चीज़ें देखते नहीं हैं, ठीक, सिर्फ वीडियो देख के यूट्यूब पे बंद कर देते हैं। उन किसी ने मुझे पूछा है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ होता है <laughs> तो गाइज़ ये छोटी सी बात है, जहाँ पे आप सब्सक्रिप सब्सक्रिप्शन का जो बटन होता है subscribe का, उसके नीचे ही आप देखिएगा आ, कुछ लाइनें लिख के मोर मोर लिखा होगा, ठीक है, और डॉट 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 बना होगा, उसी को अगर टैप करेंगे अपन नीचे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है जहाँ पे मेरी जानकारी मिलेगी आपको, ठीक है, जो मैं लिखती हूँ उसकी जानकारी, ठीक है। तो वहाँ पे नंबर मिलेगा, मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको पर्सनल रीडिंग के लिए, और डेफिनेटली वहाँ पे मुझे मैसेज करते ही आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस मैं लेती हूँ रीडिंग के, ठीक है। आपको और कहीं ट्राई कर लीजिए, ऐसी फुल डिटेल रीडिंग नहीं मिलेगी। और अगर आप विदेश से भी हैं तो बहुत कम पैसों में या फिर अफोर्डेबल चार्जेस में आप रीडिंग करा सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। छोटी सी जानकारी थी, ऑल राइट। इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे मुझे ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे बहुत बहुत रील्स इतनी पॉपुलर होती जा रही हैं मैं बता नहीं सकती। बहुत कम समय हुआ है मुझे इंस्टाग्राम पे लिटरली, लेकिन आप लोगों का प्यार देख के मुझे लगता है कि वाकई में <laughs> आप लोग बहुत बहुत मेरे चैनल की वीडियोस को, रील्स को पसंद करते हैं। थैंक यू सो मच सभी के लिए, ठीक है। इंस्टाग्राम पे आप जो मुझे आ, बहुत ज़्यादा जो रेस्पेक्ट मुझे मिल रही है या फिर कह लें कि आपके जो फॉलोअर्स मेरे बढ़ते जा रहे हैं, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जिसने भी मुझे फॉलो किया है इंस्टाग्राम पे, बहुत बहुत शुक्रिया। और आ, मेरे जो चैनल है यूट्यूब पे उसे भी फॉलो कीजिए और subscribe कीजिए। यस, वीडियोस आप ही के लिए हैं और 2023 की रीडिंग्स अपलोड हो रही है बारी बारी से, वो भी देख लीजिएगा, ठीक है। आपके आपके अपने ज़ोडिएक साइन के लिए आप देख सकते हैं, ठीक है। सन मून राइजिंग जिस तरह भी देखना चाहें देख सकते हैं, ठीक है। सभी राशियों का अलग अलग प्रेडिक्शन है, तो देखिएगा ज़रूर, ठीक है। तो चलिए आज छोटी सी जानकारी के बाद हम आज की रीडिंग स्टार्ट करते हैं। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन पे है, लेकिन आप कोई भी सिचुएशन में हैं तो भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं। ऑल राइट, तो सबसे पहले अपना मन शांत कर लीजिए, अपने इष्ट देव गुरुदेव को याद कीजिए और उसके बाद अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए या फिर उनका नाम गुनगुनाइए। ऑल राइट, गहरी सांस लीजिए ताकि आपका मन शांत हो जाए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस।
नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में उनके दिलो दिमाग में क्या चल रहा है आपके लिए, ये आज का टॉपिक है। Wait a second guys, all right, wait a second, मुझे कैंडल चेंज करनी। ओके गाइस, तो मैंने कैंडल को चेंज कर लिया है। अब हम स्टार्ट करते हैं। मुझे लिटरली बहुत से फ्लावर्स की एनर्जी लग रही है। कोई बुके आपके पास आने वाला है या फिर कोई विंटर फ्लावर्स आपने गुलदाउदी देखा होगा, वाइट और बहुत से कलर्स में आते हैं गुलदाउदी, जो कि मुझे यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों के लिए एनर्जी दिखाई दे रही है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि बहुत से फ्लावर्स, बहुत सी खुशियाँ, बहुत सी खुशहाली आपके रिलेशनशिप में दिखाई दे रही है। लेकिन नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है तो डेफिनेटली मैं बताना चाहूँगी आपको इस इंसान की क्या एनर्जी है। ऑल राइट, गौर से सुनिएगा। सबसे पहले स्टार साइन की बात कर ले तो हम पाइसिस मेरे पास है, ठीक है। कैप्रिकॉन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, कोई एक्वेरियस, टॉरस हो सकते हैं, आपके पार्टनर का साइन हो सकता है। इसके अलावा लियो, एरीज, ठीक है, और कुछ कुछ के लिए वर्गोज और कैप्रिकॉन, स्कॉर्पियो भी नज़र आए हैं, ठीक है। लेकिन साइन कुछ भी हो, आपसे रीडिंग मैच करनी चाहिए। तो क्या है आज की एनर्जी, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है आपके पार्टनर को कोई ऐसा इंसान मिला है लिटरली इन दिनों, या फिर कोई ऐसे इंसान से इनका ताल्लुक हुआ है, बिजनेस पार्टनर भी हो सकते हैं, या फिर कह लें कि इनको बिज़नेस के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है, जिसके कारण इनकी जो माइंड में बहुत सारी चीज़ें चेंज हो रही है, ठीक है। एरीज मुझे कोई स्ट्रांगली दिखाई दिया है यहाँ पे। मुझे लगता है कि खुशहाली इनके करियर साइड से आई है। इनकी एनर्जी क्या है आपके लिए, कहीं ना कहीं कोई सिचुएशन से वॉकआउट होना चाहते हैं, ठीक है। और कोई ना कोई अबंडेंस वाली चीज़ इनके आसपास है, या तो कोई इंसान इनकी हेल्प कर रहा है, या फिर कोई ऐसा सपोर्टर या कोई ऐसा इंसान इनकी लाइफ में रिसेंटली आया है जो कि दोस्त हो सकता है या कोई भी हो सकता है, जिसके लिए आपके लिए ये डेफिनेटली एडवाइस ले रहे हैं जिससे, ठीक है, क्योंकि आपके कनेक्शन में बहुत दिन हो गए, मुझे लगता है कि आप में नो कॉन्टैक्ट हो चुका है। और अगर आप थोड़े दिन से नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो भी ये इंसान जो है आपके बारे में किसी से राय ले रहे कि क्या किया जाए। सिचुएशन बहुत उलझी हुई है और सबके लिए डिफ़र करेगी सिचुएशन, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि ये किसी सिचुएशन से वॉकआउट होके, यानी कोई भी इनके इर्द गिर्द ऐसी सिचुएशन थी जिसमें स्टक महसूस कर रहे थे या फिर आपको क्लियरिटी नहीं थी, तो उस सिचुएशन से निकल के ये अपने जीवन में एक स्टेबिलिटी चाहते हैं, एक रिलेशनशिप का एक गठबंधन ऐसा चाहते हैं जो कि लॉन्ग टर्म तक चले, ठीक है। ये अपनी जीवन में खुशियाँ, जैसे कि मैंने कहा कि आपको बहुत सारे फ्लावर्स ग्रीन और वाइट कलर के जो कि गुलदाउदी विशेष रूप से मुझे यहाँ पे दिखाई दी, तो ये सर्दियों की एनर्जी यानी कि विंटर्स की एनर्जी है, जब ये इंसान जो है अपनी खुशियों के बारे में, आपके बारे में बहुत बहुत मन से सोच रहा है, ठीक है, बहुत ही डीपली सोच रहा है आपके कनेक्शन के बारे में। ये जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है इसको ये ख़त्म करके एक स्टेबिलिटी वाली सिचुएशन को सोचना चाहता है। ये एक्चुअली यहाँ पे देखिए ऐसे ऐसा लग रहा है कि ये अपने जीवन में थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना कि अपनी विशेज़ को फुलफ़िल करना चाहते हैं। आपके साथ कोई विशेज़ इन्होंने बनाई थी, कभी सपने देखे थे, तो उस उसको पूरा करना चाहते हैं। और मुझे ऐसा भी लग रहा है कि ये आपसे एक नया साइकिल शुरू करेंगे, ठीक है। आ, बहुत से लोगों के लिए यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन दिखाई दे रही, ठीक है। ये जो इंसान आपके जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, या तो वो थर्ड पार्टी में है या फिर आप थर्ड पार्टी में, ठीक है। लेकिन ये इंसान जो है अपने जीवन में खुशियाँ पाने के लिए आपसे एक नई शुरुआत चाहता है, एक नया साइकिल स्टार्ट करना चाहता है और जिसमें सक्सेस मिले इनको, ठीक है। क्योंकि ये रिश्तों को बहुत ज़्यादा अच्छे मुकाम तक नहीं पहुँचा पाए और ये आप जानते हैं कि आपसे रिलेशनशिप होगा तो उसमें कोई ना कोई परेशानियाँ तो आएगी, लेकिन उनसे जूझने के लिए जैसे कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है तो उसको उन परेशानियों को ख़त्म करने के लिए इनको थोड़ा चेंज ला रहे हैं अपने आप में, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। अपने आप को, अपनी हैबिट्स को थोड़ा बदलने की कोशिश करें। यहाँ पे देखिए मुझे ऐसा लगता है कि ये जो इंसान है डेफिनेटली आप कुछ मतलब अपने लिए कुछ चेंजेस ला के अपनी जो पोजीशन है या इनकी चॉइसेस सब अच्छा माने, ये ये प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। ये डेफिनेटली आपसे या तो यात्रा करके मिलना चाहते हैं या फिर एक नया साइकिल या फिर एक न्यू स्टार्ट आपके लिए आ रहा है, ठीक है। ये लिटरली अभी इनकी एनर्जी क्या है, या तो ट्रैवलिंग कर रहे हैं या फिर एक शहर से दूसरे शहर, अगर लॉन्ग डिस्टेंस आप में है तो यस ये ट्रैवलिंग करके आपसे मिलने आ रहे हैं, या फिर अचानक ही आपके साथ कोई मीटिंग की सोच रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे लिटरली या तो इनका ऑफिस चेंज हो रहा है, घर चेंज हो रहा है, या फिर लिटरली कोई ट्रैवलिंग कर रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। ये बिजनेस ट्रिप भी हो सकती है, लेकिन इसमें ये डेफिनेटली आपसे मिलना चाहते हैं, चाहे जो भी सिचुएशन हो, इनकी जो जर्नी है या फिर ट्रैवलिंग है वो आपसे संबंधित होते हुए नज़र आ रही है, ठीक है। ओवरऑल ये आपसे डेफिनेटली कोई रिलेशनशिप को स्टेबल करना चाहते हैं, सिक्योरिटी चाहते हैं ज़िंदगी भर ज़िंदगी भर की, और ये कहीं ना कहीं इस नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ये इस तरह से सोचते हैं कि ट्राई करना चाहिए, चीज़ें बहुत मुश्किल है, लेकिन ये ट्राई करने से बाद मतलब कोई आपके लिए स्टैंड लेना चाहते हैं, इवन बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपके अराउंड है, यस, इस तरह की एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। <clears throat> ऑल राइट, आगे देखिए मुझे इनके मन में आपको लेकर क्या चल रहा है, ठीक है। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, लेस कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, या जो भी सिचुएशन है इनके मन में एक बदलाव आ रहा है, ठीक है? एक सोच में बदलाव आ रहा है इनके दिलो दिमाग में। जैसे कहते हैं ना, कुछ क्लियरिटी, धुंधलापन हटता जा रहा है किसी बात का, ठीक है? ये बहुत बदलाव से गुजर रहे हैं और जो किसी चीज़ को करने के लिए या किसी चीज़ के बारे में अभी तक नहीं सोच रहे थे तो वो करने की कोशिश करें। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं वो डेफिनेटली आपको स्पाउस के रूप में देखने लगे हैं। पहले शायद हो सकता है कि ये आपको बहुत लाइटली ले रहे थे या आपकी आपकी चीज़ें आपकी वैल्यू नहीं कर रहे थे, तो मुझे ऐसा लगता है कि अब ये वाकई में आपको कुछ असलियत दिखाना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि इनके इर्द गिर्द बहुत टॉक्सिक कनेक्शन है जो कि इनको समझ आने लगे हैं कि कोई सिचुएशन ऐसी है जिसमें कभी भी कितने ही एफर्ट्स डालें ये उनको सुधार नहीं सकते। रिलेशनशिप थर्ड पार्टी जैसे कि मैंने कहा उनको ये कभी सुधार नहीं सकते। ये बाज मतलब जैसे कहते हैं ना बहुत तंग आ चुके हैं कि कोई सिचुएशन ऐसी है जिससे हमेशा के लिए गेट आउट करना चाहते हैं जिस सिचुएशन को। ये हो सकता है कि इनके मैरिज ख़राब है, टॉक्सिक है, रिलेशनशिप इतने ख़राब हो चुके हैं जहाँ पे ये कोई भी डिसीज़न लेने के पक्ष में नहीं है कि अब इस सिचुएशन का कुछ भी नहीं हो सकता, ये इनको लगता है। और डेफिनेटली उससे बाहर आके सिर्फ और सिर्फ आपसे रिकनसाइल होना चाहते हैं। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की मुझे मेन वजह थर्ड पार्टी सिचुएशन ही है। अब ये दोनों से किस तरह से मैच करती है उस तरह से लीजिएगा आप, लेकिन ये जनरल रीडिंग है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में ये आपसे रिकनसाइल होना चाहते हैं, दोबारा स्टार्ट करना चाहते हैं, क्योंकि जो इनके अराउंड जो परिस्थिति है उसका कुछ भी नहीं हो सकता है, इनको ये लगता है, ठीक है। चाहे इन्होंने लाख कोशिश की हो, ये वहाँ पे कुछ भी नहीं कर पा रहे। और एक जैसे कहते हैं ना, इनकी आंखों से पट्टी हटती जा रही है, ये बहुत धुंधलेपन से गुजर रहे हैं, लेकिन ये सफाई चेहरे क्लियरिटी चाहते हैं आपके इनके रिलेशनशिप में, इसलिए आपसे बातचीत करना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि स्टक एनर्जी से बाहर आके आपके लिए कोई ना कोई नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन को ख़त्म करके आपके रिलेशनशिप पे वर्कआउट करना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सी बातें आपको बतानी है, लेकिन अभी तक इन्होंने दिल में छुपा रखा है। थर्ड पार्टी सिचुएशन का क्या है, वो कैसे हैं, इनको बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करते हैं नहीं करते हैं, ये सारी बातें आपके सामने आने वाली है। ये पेशेंस रख रख के तंग आ चुके हैं। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही बहुत ही ख़राब सिचुएशन से ये बीत रहे हैं। इनके रिलेशनशिप कभी वर्कआउट नहीं हो जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, ठीक है। कोई फीमेल मुझे यहाँ पे लग रही है, ठीक है, लिटरली, लेकिन मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, ध्यान रखिएगा, जनरल रीडिंग है। तो मुझे ये बहुत अपने रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा पेशेंस रखे हुए थे अभी तक, ठीक है। लेकिन अब ये जो पेशेंस का जो घड़ा है वो भर चुका है और मुझे लगता है कि ये बर्डनाइज लाइफ से तंग आकर एक नया मुकाम चाहते हैं, एक न्यू स्टार्ट चाहते हैं। और जब ये अपनी लाइफ के बारे में, खुशियों के बारे में सोचते हैं तो सिर्फ और सिर्फ आपका चेहरा नज़र आता है। आपसे नो कॉन्टैक्ट का कारण भी मुझे थर्ड पार्टी सिचुएशन ही लग रही है, ठीक है। इवन आपसे क्लियरिटी चाहते हैं। इन दिनों आपके लिए बहुत मिसिंग एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। ये दिनों दिनों दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा तरसते जा रहे हैं और डेफिनेटली ये रातों में रोते हैं। इनको पछतावा होता है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। कई बार ऐसा होता है कि इंसान अपनी गलती स्वीकारता नहीं है, लेकिन मन ही मन जानता है कि गलती किसकी है, ठीक है। तो वही सिचुएशन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये जो इंसान है पछतावा कर रहे हैं और डेफिनेटली ये आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, ठीक है। इनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है, तो मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि ये बहुत ज़्यादा बोरिंग टाइम फेस करेंगे आने वाले टाइम में।
और ये कहीं ना कहीं आपसे नई शुरुआत की सोचेंगे। एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन का एंड करके आपको कुछ सच बताने वाले हैं, ठीक है। इनके दिल की सच्चाई या इनका दिल का कोई, जैसे कहते हैं ना कि साफ़ चेहरा आपको दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ बातें इनकी छुपी हुई थी, कुछ बातें आपको बताना नहीं चाहते थे, दो मुंह लगाकर या मुखौटा लगाकर आपके सामने आते थे, तो वो सच्चाई मुझे लगता है कि आपको बताना चाहते हैं। लिटरली मुझे ऐसा लगता है कि इनके अराउंड जो चीज़ें हैं उनको ये अनकंट्रोल अनकंट्रोल होती जा रही है और ये चाहते हैं कि इनके ज़िंदगी में एक नया स्टार्ट हो। यहाँ पे ये कंट्रोल करना चाहते हैं पर कंट्रोल हो नहीं पाती चीज़ें, ठीक है। यहाँ पे आपसे मिलकर कुछ अपने दुख बताना चाहते हैं, कुछ आपके लिए कहना चाहते हैं और डेफिनेटली ये आपसे डिटैच हुए हैं तो अपनी मर्ज़ी से, यानी कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन इनकी खुद की मर्ज़ी थी, ठीक है। आपने कभी भी इनसे दूर नहीं जाना चाहा, आपने इस रिलेशनशिप में बहुत एफर्ट्स लगाए, लेकिन ये इंसान अपनी परिस्थिति को लेकर या खुद की परिस्थितियों को लेकर बहुत दुखी था, ठीक है। मुझे ऐसा भी लग रहा है लिटरली ये कोई मैरिड इंसान है जो कि अपनी मैरिज से बहुत ज़्यादा दुखी हैं। कई बार हमको ऐसे रिलेशनशिप में जाना पड़ता है, कई बार हमको दूसरों की सुननी पड़ती है, सर्कमस्टांस सबके लिए अलग होंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि इंसान जो है अपनी पर्सनल लाइफ को लेके बहुत ज़्यादा बर्डनाइज हो रहा है, ठीक है। और ये ऐसा लगता है कि इनको कि कहीं मेरे दिमाग में कोई फट नहीं जाए सोच सोच के, मतलब हीलिंग चाहते हैं अपने आप को, किसी को बात बता के अपने आप को हील करना चाहता है कोई, ठीक है। कोई क्लियरिटी चाहता है, कोई अपने आप के लिए दिल में शांति चाहता है, जीवन को अच्छे ढंग से जीना चाहता है, मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। अ, इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा? तो मुझे ऐसा लगता है कि आपसे मिलने की तमन्ना और एक सच आपके सामने आने वाला है, ठीक है। इनका नेक्स्ट टाइम ये भी होगा कि कोई पारिवारिक समस्या या कोई फैमिली इशू है जिसको ये एंड करने जा रहे हैं, ठीक है। कोई ना कोई इनके दिमाग में प्लानिंग चल रही है इस समस्या को लेकर, कंपटीशन आप दोनों के पास है, यानी कि ऑप्शंस या कोई ना कोई कंपटीशन वाली बात आप दोनों के बीच में होगी। और डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि आपके लिए कभी गिव अप नहीं करेंगे। और ये रात में रोते भी हैं क्योंकि इनसे कुछ गलतियाँ ऐसी हुई है जिसका कोई समाधान इनको नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन आपसे बात करके चीज़ें हल करना चाहते हैं। आपके रिलेशनशिप का आगे भविष्य क्या हो सकता है, यानी कुछ वीक्स में क्या होने वाला है आपके रिलेशनशिप का भविष्य। ज़्यादा ज़्यादा टाइम का हम नहीं देखेंगे, कुछ वीक्स के अंदर क्या होने वाला है। तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि ये इंसान जो है कुछ लेसन लर्न कर चुका है, ठीक है। आपने कई बार मुझे ऐसा लगता है कि इनको कहा है लेकिन इनको आपकी बात समझ में नहीं आई, लेकिन जैसे कहते हैं ना ऊपर वाला डंडा मारता है तो अपने आप समझ में आता है। <laughs> गाइस मुझे ऐसा लगता है कि यस, ये इंसान जो है रिश्तों को लेकर बहुत दुखी है और कहीं ना कहीं ये कुछ लेसन लर्न करने के लिए इनको सिचुएशन दी जा रही है। देखिए कोई कई रिलेशनशिप ऐसे होते हैं जिनका कोई नाम नहीं होता, लेकिन हमें उनको झेलना भी पड़ता है और सहन भी करना पड़ता है, क्योंकि यह हमारे कर्माज है। आपके साथ भी इनके कुछ कर्माज लग रहे हैं, कार्मिक कनेक्शन आपका लग रहा है बहुत से लोगों का, ठीक है। लेकिन जितना मैच करे उतना ही लीजिएगा। मैं रखने की कोशिश करती हूँ आपका भविष्य इनके साथ क्या हो सकता है। ऑल राइट, तो आपके साथ इनका भविष्य ये हो सकता है कि कुछ लेसन इनको लर्न होंगे, ठीक है। कुछ बातें इनको सबक के रूप में सीख मिलेगी, ज़िंदगी की कुछ सीख है जो कि आपके पार्टनर को दिखाई देगी। आज आपके लिए वाइट कलर बहुत इंपॉर्टेंट होगा और पैरेट ग्रीन कलर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और वाइट फ्लावर्स अगर आपने देखे हैं कहीं पे तो यस, ये रीडिंग आपकी है, ठीक है।
आज आपके लिए नंबर थ्री और number eight, number okay number eight मैंने बोल दिया, नंबर सिक्स, थ्री और एट बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। और कहीं ना कहीं ये जो इंसान है, जैसे कि कुछ मतलब अपनी लाइफ से कट ऑफ करेंगे, यानी कि कुछ बलिदान, जैसे कहते हैं ना कि हमने बहुत कोशिश कर ली लेकिन कुछ चीज़ें वर्कआउट नहीं हुई तो हम उनको छोड़ेंगे, ठीक है, कर्मास पे छोड़ देंगे, जो होगा वो ठीक है। ये सिचुएशन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। इसके अलावा यहाँ पे ये थोड़ी चतुराई भी अपने आपके रिलेशनशिप में करने वाले हैं। कुछ प्लानिंग चल रही है, जैसे कि मैंने बताया था, चतुर बन के कुछ करना चाहते हैं। ये थोड़ा सा जैसे कहते हैं ना कि कोई कॉमिक फ्लैग बनकर अपनी चीज़ों को, नीतियों को चलाएगा, ठीक है। तो थोड़े से आपके जो पार्टनर है वो चतुर बनना चाहते हैं, चीज़ें अपने अकॉर्डिंग करना चाहते हैं। आपसे रिलेशनशिप लीगल नहीं है, लेकिन डेफिनेटली <clears throat> इस रिलेशनशिप को चलाने के लिए दिमाग की ज़रूरत है और वही इन यहाँ पे दिमाग लगाना चाहते हैं। और डेफिनेटली यहाँ इनमें एक, जैसे कहते हैं ना कि एक पावर आती जा रही है, कुछ ना कुछ समझ में आता जा रहा है कि जीवन में अगर खुश रहना है तो सबसे पहले अपने ऊपर ध्यान दीजिएगा। ये सब सारी चीज़ें मतलब क्या है कि हमको खुश रहना है तो हमारी खुशी किस में है, ये इनको समझ आ रहा है। धीरे धीरे इनको लगने लगा है कि आपके साथ जो रिलेशनशिप है वो वाकई में कोई डिवाइन कनेक्शन है जो भाग्य से मिला है। और डेफिनेटली इस रिलेशनशिप में वाकई में इन्होंने शायद गिव अप कर दिया था, लेकिन अब ये गिव अप नहीं करना चाहते, आपसे वापस कांटेक्ट करना चाहते हैं। और इनको एक, जैसे कहते हैं ना, अवेकनिंग आ रही है, इनको एक बदलाव से गुजर रहे हैं जिसके कारण इनको लगने लगा है कि आपके साथ ज़िंदगी वाकई में बहुत बेहतर होगी, ठीक है। सिचुएशन में मैं नहीं जानती कि अगर फोर पार्टी भी हो सकती है आप लोगों में, ठीक है, लेकिन ये आपके साथ रिलेशनशिप कैसा भी हो उसको कंटिन्यू करना चाहते हैं, ठीक है। चलिए कुछ ये थी आज की रीडिंग, लेकिन कुछ मैसेजेस ज़रूर लूँगी आपके लिए। ओके गाइस, अगर आपको रीडिंग मैच हुई तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आपके लिए कुछ मैसेजेस। तुझसे नैना जब से मिले बन गए सिलसिले। आपने सुना होगा ये गाना, तो से नैना जब से मिले, ठीक है। तो आपसे जब भी, जब से इनके नैना मिले हैं, मुझे लगता है कि आपके लिए सॉन्ग है और ज़रूर देखिएगा, कहीं ना कहीं कोई मैसेज आपके लिए ज़रूर होगा इस गाने में, ठीक है। चलिए देखते हैं इनके मैसेज आपके लिए क्या हैं। आज की रीडिंग अगर आपको पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ठीक है। चलिए देखते हैं आपके लिए। आज फिर तुम पे प्यार आया है, बेहद और बेमिसाल आया है, वाओ। <laughs> नो कॉन्टैक्ट में क्या है उनके message. I need you by my side, ये देखिए <clears throat> I can not tell you my situation तो ये अपनी सिचुएशन आपको बता नहीं सकते, लेकिन ये बहुत ज़्यादा स्टक महसूस करते हैं। जैसे कि मैंने बताया थर्ड पार्टी सिचुएशन और देखते हैं, और मुझे कोई फीमेल लग रही है। लिटरली मुझे कोई फीमेल है जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं। I am dying to tell you that that आप इनके आगे कुछ भी जोड़ सकते हैं। मैं यहाँ पे आई लव यू जोड़ूँगी, आप क्या जोड़ सकते हैं ये मुझे बता सकते हैं। I am dying to tell you that I love you ठीक है? और मैं भी आप लोगों से बहुत प्यार करती हूँ। You are my family YouTube family तुमको भगवान से मांगना चाहता हूँ। यस कोई ना कोई बात है जो कि इनको रियलाइज़ हो रही है। चलिए और देखते हैं। What you hides from me क्या छुपा रहे हो आप इनसे, ठीक है? ये चाहते हैं कि आप कोई भी चीज़ ना छुपाएँ इनसे, ठीक है? और देखते हैं। Needs you all the time आपकी इनको ज़रूरत है हमेशा और हर वक्त। आप इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो। स्टॉप क्राइंग तो आप अगर रो रहे हो तो इनको चाहिए, ये कह रहे हैं कि स्टॉप क्राइंग ठीक है? राधा कृष्ण आपकी जोड़ी हो सकती है या आर और के आपका साइन हो सकता है, ठीक है? I am controlling myself to protect you ये अपने आप को कंट्रोल कर रहे हैं क्योंकि आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। वाह कितनी अच्छी एनर्जी है। I am I am wearing a mask in front of you ठीक है? ये जो आप आपके सामने आते हैं तो ये मास्क पहन के आते हैं, यानी कि दिल में कुछ और होता है, बताते कुछ और है, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में भी बताया, ठीक है? मैं तुम्हारे कॉल का इंतज़ार कर रहा हूँ। वाह <laughs> देखिए, मैंने नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए बोला था और ये वाकई में आप, आपसे चाहते हैं कि आप कांटेक्ट करें। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब सिचुएशन देखिए सबके अलग होगी, लेकिन अब जब आपकी गट फीलिंग कहती है कि किसी को कांटेक्ट करो तो प्लीज़ आप कांटेक्ट करके देखिएगा। I wish I could turn back the clock ये चाहते हैं कि पहली जैसी सिचुएशन आप में फिर से आ जाए, ठीक है? यानी कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन से पहले क्या स्थिति थी, वो बहुत प्यारी थी और डेफिनेटली ये वही सिचुएशन चाहते हैं। I always forget things when you are in front of me ये हमेशा वो बातें भूल जाते हैं जब इनके आप सामने आते हो, ठीक है? कुछ बातें कहना भूल जाते हैं जब आप सामने आते हो, यानी कि किसी की बत्ती गुल हो जाती है आपके आने के बाद, सामने आने के बाद। <laughs> Never compare yourself with others तो आप दू, दूसरों से अपने आप को कंपेयर मत करो क्योंकि आप स्पेशल हो इनके लिए, ठीक है? एक लास्ट और लूँगी आप ही के लिए, ठीक है? यह है डोंट से नो किसी बात के लिए नो मत कहो और मेरे पास दो है, ठीक है? निकाला तो एक था फीलिंग सैड आपके लिए बहुत उदास हैं और डेफिनेटली आपसे मीटिंग चाहते हैं। यस नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन ख़त्म हो जाए। मैं आप सभी लोगों के लिए प्रे करूँगी। इसके साथ ही मैं ये रीडिंग अभी यहीं एंड करते हैं। नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइस, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.